नमस्कार दोस्तों कैसे आप सब लोग उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे और कुसलमंगल होंगे तो मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ अपने पुरानी साडी से बने वे के डिजाइन देखकर आप इने सिलवाईगे मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ अपने पुरानी साड़ी जो मेरे पास पुरानी साड़ी थी उनके साथ के सी लेवे बलाउज उमीद करती हूँ कि इन बलाउज का डिजाइन आपको पसंद आएगा ये बलाउज काफी अच्छे सी लेवे हैं तो फ्रेंड्स आप मुझे कमेंट बोक्स में कमेंट करके बताइएगा कि इन में से कौन सा बलाउज आपको सबसे अच्छा लाई अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार है तो वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिएगा प्रेंड्स से मेरा बलाउज है और यह इसके फ्रंट साइड है और यह फ्रंट साइड में यह लैस लगाई गयी है जो की मेरी साड़ी में गोल्डण कलर था और उसी से मैचिंग ये इसमें लैस लगाई गयी है और इसके साथ एये haf is lips blouse बनाया गया है और ये इसके गोल्ड ये ओर एंज कलर इस लगाई गई है मेरे साड़ी में ओरैंज कलर भी था और ये इसकी होफ सलीप समय ओरेंज कलर थे लगाई गई हैं और ये एक लैस यह वी लगाई गई है और यह यह या समय Ugh, फ्रेंड यह अरेंज कलर की जो यh लिख है यह एक रीबन है तो यह रीबन है यह तो याी बनी इसमें लगाया गया है प्रेंडिग्त इह जो गड़म कलर की गटन नायीय एगाययगि यह को डेखियं तो ये इसकी बैक स्थ ए ये बैक साइद में भी आ रजाइन बनाय गया और इसके चारों तरफ लिया ऑर पहलने के बाद इसे बलाऊज में काफी अच्छा लुखाता है। ब्लाऊज में ये छिजाइन क्रेंड लास्केशनें । लटकन लगाई गई है लिए त्यम्मेरे टेंफें टेलरी कि गडबड़ कर दी इसमें ओरेंज कलर की लटकन लगानी नानी है। जो कि उसने नहीं लगाई और मैंने उसको बोला था इस इस ब्लाउज की लुकिंग पहनने के बाद काफिय अच्छी आती है प्रेंड से मेरा दूसरा ब्लाउज है इसमें ये मटकी वाला डिजाइन बनाया गया है और इसके चारो तरफ ये ब्लू कलर की लैस लगाई गई है ये देखें ये ब्लू कलर की लैस लगाई गई है मेरे साड़ी में ये ब्लू कलर था और उसी से मैचिंग ये लैस लगाई गई है और इसके साथ ही ये गोल्डन कलर की डोरी लगाई गई है और यह blue color की ही लटकन लगाई गई है जो कि इसमें काफी अच्छी लगती है और friends यह blouse पहनने के बाद इसका भी काफी अच्छा लुक आता है और यह साड़ी से मैचिंगी यह इसमें लेस लगाई गया है और यह साइब मेरे ब्लू कलर की पाइपन लगाई गया है यह देखे इस पर भी यह blue color की पाइपन लगाई गया है इस blouse का लुक भी काफी अच्छा आता है और पहनने के बाद यह blouse काफी सुन्दर लगता है प्रेंड से मेरा तीसरा blouse है यह इसकी बैक साइड है प्रेंड मेरे साडी में इसमें भी ओरेंज कलर था तो यह ओरेंज कलर की इसमें लेस लगाई गई है और यह डीप लिया गया है और और ओरेंज कलर की इसमें लटकन लगाई गई है और फ्रेंड मेरे साडी में यह दो कलर थे कोफी कलर और यह क्रीम कलर तो उसी की इसमें लटकन लगाई गई है अधनी के फ्रेंट यह मेरे ब cuánt कि फ्रेंट साइड है कर दीकरी देख मेरे सिंपल राउंड लिया गया है और यह मैने कोई प्राइड बलाउज ने बनवाई सिंपली बनवाई जो बैक कड़ी जाए ने सिंपल राउंड में लिया गया है अगर आप चाहें तो इसमें दूसरी सेब भी मन्मा सकते हैं फ्रेंस इसमें आप चोकृर बैक साइड में चोकृ और अगला भी बनवा सकते हैं और सुवीट हार्ट गला भी बनवा सकते हैं ये भी काफी अच्छा लगेगा और उसके चारो तरफ ये लेस लगवा दीजिए तो आपके बलाउज में एक अलग ही लोग आएगा फ्रेंट्स ये देखें मेरा चोथा बलाउज ये सुवीट हार्ट गला बनाया गया है ये बिल्कुल सिंपल है बाकी इसका है न पहनने के बाद वो तच्छा लूग आता है और मेरी साड़ी में ये गोल्डन कलर था तो इसमें ये चारो तरफ गोल्डन कलर की लेस लगाई गई है ये देखें ये गोल्डन कलर की चारो तरफ लेस लगाई गई है इसकी फ्रेंट साइड में भी गोल्डन कलर की लेस लगाई गई है और ये हाफ स्लीव में दिया गया है फ्रेंट्स आप फुल स्लीव भी बनवा सकते हैं जैसी आपकी चोईस है और friends आप अपने जो back में और front side में अपने साड़ी से matching जो आपके साड़ी में color match करता हो उसकी piping जरूर लगवाईए तो इससे आपके blouse में काफी सुन्दर लोग आएगा और ये आपके blouse पहनने के बाद काफी अच्छे लगेंगे friends आपको ये मेरे blouse कैसे लगे ये प्लीज मझे comment box में बताईए मिलते हैं next video में तब तक के लिए take care and bye bye